बहुत समय पहले की बात है, जब मनुष्य गुफाओं में रहते थे और विशाल परिदृश्यों में घूमते थे। दक्षिण इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर एक छोटा सा गांव था जो समुद्र के किनारे बसा था। वहां के लोग मेहनती थे और प्रकृति के साथ संतुलन में रहते थे। इसी गांव में एक छोटी, जिज्ञासु और बहादुर लड़की थी, जिसका नाम उंगा था। एक दिन उंगा ने नदी के उस पार के जंगल की खोज करने का निश्चय किया, जहां उसके माता-पिता ने उसे अकेले जाने से मना किया था। वह नई चीजें खोजने के लिए हमेशा उत्सुक रहती थी। जंगल में गहराई तक जाने के बाद उसे एक नई खुली जगह मिली। वहां एक विशाल पुराना पेड़ था जिसके खोखले तने के अंदर एक रहस्यमय नक्शा था, पत्थर पर खुदा हुआ। उंगा ने उत्साह से नक्शा गांव के बुजुर्गों को दिखाया। सबसे पुराने और बुद्धिमान बुजुर्ग ग्रानोख ने नक्शे को पहचान लिया। यह नक्शा एक प्रसिद्ध फल घाटी का मार्ग दिखाता था, जहां सबसे स्वादिष्ट फल होते थे। अगली सुबह उंगा, उसके माता-पिता और कुछ अन्य लोग उस रहस्यमयी घाटी की ओर चल पड़े। यात्रा आसान नहीं थी। उन्हें खतरनाक नदी पार करनी पड़ी, ऊंचे पहाड़ चढ़ने पड़े और घने जंगलों से गुजरना पड़ा। एक बार तो उन्हें विशाल बाघों का सामना करना पड़ा। उंगा की तेज सोच से उन्होंने आग जलाकर बाघों को भगाया। कई दिनों की यात्रा के बाद उन्होंने आखिरकार छुपी हुई घाटी को पाया। वहां के पेड़ रंग बिरंगे फलों से लदे थे। गांव वालों ने खुशी से फलों को तोड़ा और खाया। वापसी की यात्रा में वे बहुत खुश थे। गांव पहुंचकर उन्होंने फल बांटे और उत्सव मनाया। बुजुर्गों ने उंगा की बहादुरी की सराहना की और उसे नायक घोषित किया। और इस तरह उंगा और छुपी हुई घाटी की कहानी पीढ़ियों तक बताई जाती रही। यह कहानी बच्चों को साहस, जिज्ञासा और सामूहिकता का महत्व सिखाती रही। जिज्ञासा और साहस से महान खोजें होती हैं जो सभी के लिए लाभकारी होती हैं।